प्रियमित्र नमस्कार पाइप फिटर ट्रेनिंग के इसकारिक्रम में आपका स्वागत है आज के इसकारिक्रम में हम इस्ट्रेनर के विशे में जानेंगे इस्ट्रेनर के कारी क्या है इस्ट्रेनर के प्रकार क्या है और ड्राइंग में इस्ट्रेनर को किस प्रकार से दिखा आया जाता है फिल्टर और इस ट्रेनर में क्या अंतर होता है इन सभी विसेओं को हम बारी-बारी से जानेंगे तो इस ट्रेनर के कार यह क्या है अखिर इस ट्रेनर को क्यों प्रयोक किया जाता है पाइपिंग के काम में इस ट्रेनर एक बहुत ही महतोपूर डिवाइस होता है जो पंप को रिस्पेक्ट करता है यह इस ट्रेनर जो होता है छोटे छोटे पार्टिकल को कचड़े को पंप में जाने से रोकता है आप ऐसा समझें कि यह एक च्छाननी का काम करता है जैसे पंप में कोई छोटा छोटा पार्टिकल या कोई ऐसा मेटल चला जाए जिससे हमारा पंप डेमेज होने की संभावना हो तो उसी पार्टिकल को यह च्छानने का काम करता है उसी पार्टिकल को यह निकाल देता है लाइफ बढ़ जाती है यदि यह इस्ट्रेनर न हो तो पंप को डेमेज होने की संभावना जादे रहती है इस्ट्रेनर का प्रयोग कहां कहां पर किया जाता है तो आप अधिकतर पंप के पास में सेक्शन लाइन में इस्ट्रेनर का प्रयोग देखने को मिल जाएगा दूसरा कमप्रेसर के पास में आपको मिल जाएगा और तीसरा टर्वाइन के पास में अधिकतर आपको मिलेगा अब हम बात कर लेते हैं कि इस्ट्रेनर कितने प्रकार का होता है जैसा कि आप जानते हैं कि पाइपिंग में इस्ट्रेनर मुख्य रूप से चार प्रकार से देखने को मिलता है पहला Y टाइप इस्ट्रेनर दुसरा T टाइप इस्ट्रेनर तीसरा बास्केट टाइप इस्ट्रेनर और चवथा डूपलेक्स टाइप इस्ट्रेनर तो आएए एके करके हम इस इस्ट्रेनर के विशे में जानते हैं यह वाई टाइप strainer का चित्र है इस strainer का प्रियोग हम steam में, gas में, liquid line में प्रियोग करते हैं वाई टाइप इस्ट्रेनर का प्रयोग पार्टिकल साइज थोड़ा बड़ा हो वहाँ पर प्रयोग करते हैं जैसे कि जिस लाइन में पार्टिकल साइज यानि की कचला थोड़ा सा बड़ा हो उसमें हम वाई टाइप का इस्ट्रेनर प्रयोग करते हैं डर्ट होल्डिंग की कैपिसिटी इसमें कम होती है इसलिए प्रेसर डाउन होने की संभावना रहती है इसलिए इसको बार-बार खोल करके क्लीन करना पड़ता है चित्र देख रहे हैं यह T टाइप इस्ट्रेनर है इस इस्ट्रेनर का प्रियोग हम वाटर लाइन में पंप के पास करते हैं अब हम बात कर लेते हैं बास्केट टाइप इस्ट्रेनर की बास्केट टाइप इस्ट्रेनर में डर्ट होल्डिंग की कैपिसिटी जादे होती है वाई टाइप इस्ट्रेनर से बास्केट टाइप का इस्ट्रेनर का प्रयोग हम लार्ज डायमीटर इस्टिम लाइन में करते हैं जहां पर हाई फ्लो कैपिसीटी की लाइन होती है वहां पर बास्केट टाइप इस्ट्रेनर का प्रयोग किया जाता है इसमें प्रेसर ड्राप की कैपिसिटी कम होती है वाई टाइप इस्ट्रेनर की अपिक्षा अब हम बात कर लेते हैं डूपलेक्स टाइप इस्ट्रेनर की यह बास्केट टाइप इस्ट्रेनर का ही दो पार्ट होता है डूपलेक्स टाइप इस्ट्रेनर का प्रियोग हम केमकल लाइन में अधिकतर देखने को मिलता है डूपलेक्स टाइप इस्ट्रेनर को क्लीन करने में आसानी होती है हम ये जो उपर वाल्ब देख रहे हैं यहाँ पर इसको चेंज करके दूसरे इस्ट्रेनर का प्रयोग कर सकते हैं आईए अब हम बात कर लेते हैं कि ड्राइंग में इस ट्रेनर को किस प्रकार से देखते हैं या ड्राइंग में इस ट्रेनर को किस प्रकार से दिखाया जाता है जैसे आप ये PNID देख रहे हैं piping and instrument diagram देख रहे हैं तो इसमें ये जो pump है pump के section line में ही strainer को दिया जाता है जैसे आप ये discharge line देख रहे हैं तो इसमें strainer नहीं है लेकिन अगर आप इस section line को देखेंगे तो यहाँ पर ये जो दिखाई दे रहा है यह strainer का symbol है यहाँ पर ये जो str करके और इतने नंबर का ये दे दिया गया है जिससे यह पता होता है कि यहाँ पर strainer लगा हुआ है अब हम बात कर लेते हैं कि आईसोमेट्रिक ड्राइंग में strainer को किस प्रकार से दिखाया जाता है जैसे यहाँ पर आप ये देख रहे हैं ये जो pump के nozzle का symbol बनाया गया है ये जो देख रहे हैं यहाँ पर pump के nozzle का symbol बनाया गया है ये reducer लगा करके आगे line को लिया गया है यहाँ पर ये drain point दिया गया है और ये bend point को दिया गया है लेकिन इसके आगे ही जो आप ये देख रहे हैं तो यहाँ पे जो लिखा गया है यह 060R करके यह नंबर दिया गया है यानि कि यह जो है यह इस्ट्रेनर का सिम्बल दिखाया गया है किसी किसी आईसोमेट्रिक ड्राइंग में जब वाई टाइप का इस्ट्रेनर रहता है तो वहाँ पर एक लाइन को खीच करके और इस्ट्रेनर के सिम्बल को ऐसे दिखाया जाता है आईए अब हम बात कर लेते हैं इस्ट्रेनर और फिल्टर में क्या अंतर होता है इस्ट्रेनर जो है अधिकतर सेक्षन लाइन में लगाया जाता है जबकि फिल्टर डिस्चार्ज लाइन में लगाया जाता है क्योंकि फिल्टर करने के लिए आपको प्रेसर की आउसकता होती है और सेक्सन लाइन में प्रेसर कम होता है जबकि डिस्चार्ज लाइन में प्रेसर जादे होने की वज़ा से वहाँ पर फिल्टर दिया जाता है इस ट्रेनर छोटे छोटे कड़ को जो आँखों से दिखाई दे उसको क्लीन करता है जबकि फिल्टर बहुत ही छोटे पार्टिकल जो माइक्रोन साइज के होते हैं या आँखों से दिखाई नहीं देते हैं उनको फिल्टर क्लीन करता है इस ट्रेनर अधिकतर मेटल का बना होता है जबकि फिल्टर मेटल और नान मेटल दोनों प्रकार से बना होता है जैसे आप ये चित्र में देख रहे हैं तो यह इस ट्रेनर का चित्र है और यह जो आप देख रहे हैं यह मेंब्रेन या पेपर फिल्टर दिखाई दे रहा है जो फिल्टर में प्रियोग किया जाता है